तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung का जो इंटरनेट ब्राउजर होता है उसके अंदर एक नया अपडेट आया है और कमाल के वहाँ नए फीचर जोड़ दिए गए हैं। दोस्तों ये नए फीचर क्या है, कहाँ मिलेंगे, कैसे यूज करना है, तो आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करेगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA Tech में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बता रहा हूँ नए अपडेट के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, ये जाना है अपने मोबाइल के गैलेक्सी स्टोर में। गैलेक्सी स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है थ्री डॉट्स पे, थ्री लाइन्स पे और जाना है माय अपडेट्स पे। अपडेट्स में जाएंगे तो आपको मिल जाएगा यहाँ Samsung internet का एक नया अपडेट आया है और कमाल के नए फीचर जोड़ दिए गए हैं। तो आपको इसको अपडेट कर लेना है। तो मैं इसको अपडेट कर लेता हूँ। अपडेट करने के बाद आपको इसको अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर क्या नए फीचर जोड़ दिए गए हैं। आपको यहाँ पर नीचे क्लिक करना है तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर तीन नए फीचर जोड़ दिए गए हैं। इंप्रूवमेंट करा गया है डार्क मोड को, इंप्रूव टेबल यूआरएल को करा गया है और टैब ग्रुप का सपोर्ट किया गया है। तो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ। पहले यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो जो डार्क वाला मोड वाला ऑप्शन है पहले आपको वो दिखाता हूँ। आपको थ्री डॉट्स पर जाना है और ये डार्क मोड अभी अपडेट नहीं हुआ तो अभी आप देख रहे हैं अगर मैं डार्क मोड को ऑन करना चाहूँ तो ये ऑन नहीं हो रहा है क्योंकि मेरे पास जो अभी मेरे मोबाइल का डार्क मोड ऑन नहीं है। अगर मेरा मोबाइल का डार्क मोड ऑन होगा तो ही आप इसको भी फिलहाल डार्क मोड पे कर सकते थे पुराने वाले वर्जन में, तो पहले ये ऑप्शन नहीं आता था। और एक और ऑप्शन बता दूं, यहाँ पर जाएंगे थ्री डॉट्स पे और यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ग्रुप टैब का ऑप्शन भी नहीं आता था, जो कि अब अपडेट होने के बाद आपको मिल जाएगा। ये मैंने अपने दूसरे मोबाइल में अपडेट होने के करके देख लिया था। अब इसको अपडेट होने देते हैं। अपडेट होने के बाद बताऊंगा क्या नया चेंजेस आया है। तो दोस्तों फाइनली आप देख सकते हैं अपडेट हो गया। अपडेट करने के बाद आपको इसको ओपन कर लेना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर यह ऐसा ओपन हो जाएगा और आपको यहाँ बता देगा update of Samsung internet privacy notice आ गया, आपको ये हो चुका है। और यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपको नया यहाँ पर फीचर्स बताई देगा कि डार्क मोड का जो नया फीचर था वो यहाँ पर ऐड कर दिया है। यहाँ पर क्या होगा, जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो पहले ये ऑप्शन नहीं आते थे, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिए थे कि कोई भी ऑप्शन नहीं आता था। अब यहाँ पर आप ऑलवेज कर सकते हैं और इसको इम्प्रूव कर दिया गया। आप देख रहे हैं ये ऑलवेज पे आ गया है। और यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, लाइक मैं यहाँ पर आया हूँ, मैंने यहाँ थ्री डॉट्स पे गया, डार्क में जाने के बाद अगर आप when phone dark mode, जब भी फोन डार्क मोड पे हो जब हो पाए, जो कि वाला फीचर भी पहले नहीं था। और अगर आप चाहते हैं कि नेवर, तो कभी भी डार्क मोड ना हो, तो ये नए फीचर थे। सबसे पहले नया फीचर तो यही था। उसके बाद दोस्तों सेकंड जो नया फीचर है वो है इम्प्रूव टैबलेट यूआरएल बार। जो अगर अगर आप, आपके पास Samsung का टैबलेट है तो वहां पर यूआरएल का जो बार है उसको अपग्रेड कर दिया गया है, जो कि मैं नहीं बताने वाला। उसके बाद जो सेकंड फीचर बता रहा हूँ जो कि बहुत कमाल का है, टैब ग्रुप सपोर्ट। मतलब कि यहाँ पर क्या होता है, जो भी अगर आपने टैब खोल के रखी है और जो रिलेटेड टैब है अगर आप चाहते हैं उसको ग्रुप करना तो आप यहाँ पर ग्रुप कर सकते हैं ताकि आप इजीली उसको फाइंड कर सके। कैसे है, आपको यहाँ पर जाना है, यहाँ थ्री डॉट्स पे जाना है। थ्री डॉट्स पे जाने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर थ्री डॉट्स पे जाना है। आपको दिख रहा होगा टॉप पे थ्री डॉट्स पे जाएंगे तो आपको एक नया ऑप्शन मिल जाएगा ग्रुप टैब का, आपको दिख रहा है, आपको उस पर क्लिक करना है। ग्रुप टैब के आने के बाद और जिन जिन को टैब को आपको ग्रुप करना है तो आपको उन पर क्लिक करना है।
उन पर क्लिक करने के बाद नीचे आपको ग्रुप का ऑप्शन दिख जाएगा, आपको उस पर ग्रुप पे कर देंगे। ग्रुप का जो भी नाम देना है आप नाम दे दीजिए और वो ग्रुप हो जाएगा। तो आपको कैसे मिलेगा, वो आपको ऐसे दिखने वाली है कि ग्रुप हो चुका है, आपको दिख रहा होगा ये आपको ऐसे दिखने वाला है। तो ये ऐसे वर्क करता है दोस्तों। यही दो नए फीचर आए थे जो कि मैंने आपको बताया। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है मेरी वीडियो कुछ कभी तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज़ दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूले, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।